हे गाइस, देखो कुछ ऐसे स्टॉक हैं जिनके रिजल्ट बहुत ही ख़राब आए हैं और ऊपर से भी खबर आया है और क्रैश जिस तरीके से स्टॉक हो रहा है, अगर आप देखोगे तो आपको लगेगा कि मतलब जो है ऐसे स्टॉक से अब हमें एक कदम दूर रहना चाहिए, चाहे जो भी हो। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मतलब Market में सुबह Market ठीक ही ओपन हुआ था, लेकिन शाम होते होते मतलब थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिली है और मतलब इवनिंग होते होते तो Market जो है थोड़ा ज़्यादा गिर चुका था, डेढ़ सौ पॉइंट के बाजू में गिरावट देखने को मिल चुका था। पिछले पाँच दिनों से देखोगे तो Market ऊपर में ही है। देखो इन्फ्लेशन बढ़ाया गया अमेरिका की तरफ से, ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा, 75 बेसिस पॉइंट जो है इन्फ्लेशन बढ़ाया गया, ये कंट्रोल करने के लिए इंटरेस्ट रेट बढ़ाया गया अमेरिका की तरफ से, ठीक है। लेकिन भाई इंडिया में सब कुछ ठीक ठाक है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आप लोग चेक कीजिएगा तो अमेरिका का हाल बहुत मतलब, थोड़ा वीक हो चुका है, मतलब उनका वॉश साइड में जा रहा है। अगर आप इंडिया का क्या वर्ल्ड का सबसे बड़ी कंपनियों का नाम मैं आपको बता दूं तो सबसे नंबर वन पे जो है अभी टेस्ला, टेस्ला के बाद आता है अमेजोन। दोनों कंपनी ऑल टाइम नहीं लाइफ टाइम लो पे जाना, जाने की कोशिश कर रहे हैं, ऑल टाइम लो क्रिएट करते जा रहे हैं हर दिन। मतलब जब भी एक नया सूरज उगता है तो वहाँ पर एक और जो है लाइफ टाइम लो बन जाता है स्टॉक का, मतलब इतना गिरावट देखने को मिला। तो मतलब इंडिया में तो सब कुछ ठीक है, ऐसा कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हाँ, कुछ ऐसी कंपनी है जिसमें काफ़ी बड़ा जो है प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। और आप लोग देख के भी समझ जाओगे कि भाई ये निफ्टी 50 का बहुत तगड़ा कंपनी है, शायद मतलब बहुत मजबूत और लंबे समय में कभी किसी को नुकसान नहीं दिया ज़्यादा देर तक। लेकिन आप देखिएगा पिछले पाँच दिनों में तो 14% का लॉस, पिछले एक महीने में 10% का लॉस, पिछले छः महीने में 23% का लॉस, ईयर टिल डेट में 29% का लॉस, एक साल में यहाँ पर 32% तक का लॉस। पिछले पाँच साल का अगर आप हाई पे देखोगे तो कंपनी ने सारे इसके हाई जो थे वो ब्रेक कर दिया और 35% तक के लो में चल रही है कंपनी, 35% तक का गिरावट देखने को मिला। कोई टेंशन नहीं है, 35 की जगह 50% गिर जाए कोई टेंशन वाली बात नहीं, गिरावट होती रहती है, होती रहती है, ठीक है। लेकिन, लेकिन अगर उस गिरावट पे कुछ लोग अगर अपनी राय देना स्टार्ट कर दें तो भाई समझो कि कुछ ज़्यादा खतरनाक हो चुका है। देखो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर कोई स्टॉक 50% गिरा है, कोई स्टॉक लोग बोलते कोई टेंशन वाली बात नहीं, ठीक है चलेगा। लेकिन अगर कोई स्टॉक उल्टा गिरा है और लोग बोल रहे हैं नहीं ये तो शुरुआत है, ये तो जो आप देख रहे हो ना ये टीजर है, ट्रेलर है, पूरा पिक्चर तो अभी बाकी है, समझ रहे हो ना, पिक्चर तो अभी बाकी है। जब इस तरीके से लोग बोलेंगे तो क्या होगा कि आप डर जाओगे। और स्टॉक में जिस तरीके से वीकनेस देखने को मिला वो तो अलग ही है, कंपनी का नाम देख लो, दिविस लेबोरेटरीज। एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहूँगा, आज के डेट में जाओ गूगल में वो इन्फॉर्मेशन लो जो आज तक आपने कभी सर्च नहीं किया। जाओ इस कंपनी का नाम सर्च कीजिए और देखिए यूट्यूब में कितने सारे लोगों ने आप लोगों को वीडियो बना बना कर बना बना कर बोला था कि बड़े बड़े कंपनियों में पैसा लगाओ, आप सेफ रहोगे, सिक्योर रहोगे, कभी नुकसान नहीं होगा। जाकर देखो कितने लोगों ने आपको बताया था और आज जाकर उनसे सवाल पूछो कि इतना ज़्यादा स्टॉक गिर रहा है और ऊपर से यहाँ पर देखिएगा तो बताया गया है कि जितने भी ब्रोकरेज वगैरह हैं इनको डाउनग्रेड कर दिया गया है। देख लीजिए डाउनग्रेड कर दिया है, ब्रोकरेज डाउनग्रेडेड डिविस लैब यहाँ पर देख सकते हो पोस्ट क्वार्टर टू जो रिजल्ट इन्होंने किया लिखा है उसके बाद इनको और ज़्यादा डाउनग्रेड कर दिया गया है। बताइए इतना गिरावट के बाद भी डाउनग्रेड किया गया है, मतलब यहाँ से भी मुसीबत है अभी बहुत।
विप्रो का हाल देख लीजिए क्या हुआ है। बस मैं आपको बता देना चाहूँगा कि पिछले 10 सालों का निफ्टी का डेटा देख लो, पिछले 20 सालों का निफ्टी का डेटा देख लो, मैं आपको बता दूँगा कि आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज देखने को मिलेगा। इतना ज़्यादा आपको नॉलेज मिल जाएगा ना कि आप चीज़ों को सही तरीके से समझना स्टार्ट कर दोगे। मैं कुछ कुछ ऐसा नहीं करने बोल रहा हूँ जो आज तक हुआ ही नहीं है, मैं केवल दस या बीस सालों का डेटा देखने बोल रहा हूँ। देखो वॉरेन बफेट क्या बोलते हैं, जिस कंपनी में आप इन्वेस्ट करना चाहते हो उस कंपनी का दस साल का तो डेटा आपको पता रहना चाहिए करके, तभी आप फर्दर कैसे होगा वो पता चल जाएगा, ठीक है। अभी इसी तरीके से अगर आप निफ्टी का 10 सालों का डेटा देखोगे तो निफ्टी 50 में कितनी कंपनी होती है, 50 कंपनी होती हैं। तो पिछले 20 सालों में कम, निफ्टी ने कम से कम 50 से 100 कंपनियों को तो बाहर निकाल दिया है और जितने अच्छे कंपनी उसको अंदर लिया है। मतलब समझो कि ये एक निफ्टी 50 का बॉक्स है, ठीक है, निफ्टी 50 का बॉक्स है। तो इसमें अच्छी कंपनी इधर से जो अच्छे रहते हैं वो अंदर चले जाते हैं और जो ख़राब रहते हैं वो बाहर आ जाते हैं। अभी केवल मैं आपको बता दूं, केवल चार छः महीने में ही तीन चार कंपनी जो है निफ्टी में गई है। अपोलो हुआ है, अदानी का एक हुआ है, और एक कंपनी है वो भी गया है, ठीक है। तो अदानी का शायद दो गया है। तो ये क्या है, मतलब जो अच्छी कंपनी है वो अंदर जा रही है और जो बुरी कंपनी है वो बाहर आ रही है। तो हर साल मैं आपको बता देना चाहता हूँ, 20 साल का डेटा देख लो, निफ्टी 50 में 50 कंपनी रहते हैं ना, ये 50 में से 50 से ज़्यादा, 50 या 100 कंपनी को निफ्टी ने अपने अंदर लिया है और पीछे से निकाल दिया है बाहर को, जो फालतू हैं, जो वेस्ट हैं, जो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहे। तो एक चीज़ मैं पेपर में लिख के दे सकता हूँ, जो चीज़ आपको आरबीआई भी नहीं लिख के देगा या फिर इस दुनिया में कोई ऐसा पैदा ही नहीं हुआ लिख के देगा। मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आप स्टॉक Market में किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करो, आपका खुद का रिसर्च एंड भरोसा होना चाहिए। अगर कोई भी इंसान ऐसा बोलता है कि आप बड़ी कंपनी में इन्वेस्ट करो तो अच्छा रहेगा, तो आप उससे पेपर में लिखवा के ले लो कि हाँ आप लिख कर दो कि नुकसान नहीं हुआ करके। मैं बोलना चाहूँगा, लिख के दूंगा कि आप बड़ी कंपनी खरीदो, छोटी कंपनी खरीदो, निफ्टी फिफ्टी खरीदो, निफ्टी टेन खरीदो, निफ्टी वन खरीदो, नुकसान होना तो तय है कहीं पर भी, क्योंकि स्टॉक Market ही एक रिस्क है, इसका नाम ही एक तरीके का रिस्क है, ठीक है। तो कोई भी कंपनी सेफ नहीं है, याद रखिएगा। दस साल बाद कुछ भी सिनारियो हो सकता है। येस बैंक की देख लीजिए, कितना अच्छा बैंक था, लोगों को कितना भरोसा था। आजकल के डेट में देख रहे हो बैंक मतलब सड़क पे आ चुकी है वो बैंक। तो इसलिए मैं बोलना चाहता हूँ, कोई भी कंपनी में इन्वेस्ट करो, रिस्क हर जगह है। अगर लोग बोलते हैं कि स्मॉल कैप में, मिड कैप में रिस्क है, तो लार्ज कैप के में गारंटी पेपर में, बॉन्ड पेपर में लिख के दो कि उसमें रिस्क नहीं है, उसमें कभी लॉस नहीं होगा, लिख कर दो। आरबीआई भी नहीं लिख कर देगा, सेबी भी नहीं लिख के देगा, भाई हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी भी नहीं लिख के देंगे। बात समझ में आ रही है? तो अभी भी अपने दिमाग के ढक्कन को खोलो, समझ रहे हो, और अच्छी कंपनी में इन्वेस्ट करो। जब बड़ी कंपनी में लॉ, जब बड़ी कंपनी में भी लॉस हो सकता है, छोटी कंपनी में भी लॉस हो सकता है, तो फिर बड़ी कंपनी में निवेश क्यों करूंगा गधा बनकर, बताओ क्यों बनूंगा? क्योंकि भाई बड़ी कंपनी आपको 20 से 25 परसेंट तक का ज़्यादा रिटर्न निकाल के दे सकती है सालों में, और जो छोटी कंपनी हो सकता है 100, 200, 500 परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दे दे एक साल में। तो जब रिस्क लेना है तो छोटी जगह पे लेंगे जहाँ पर हमें ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिले। बात समझ में आ रही है? अगर आप सौ रुपये ले रहे हो, रिस्क दोनों जगह है, दोनों जगह पर रिस्क है, एक यहाँ पर इन्वेस्ट करो, एक यहाँ पर इन्वेस्ट करो। यहाँ पर है कि आपको मान लीजिए कि एक साल में थर्टी परसेंट मिल सकता है और यहाँ पर हो सकता है कि आपको दो सौ परसेंट का मिल सकता है। रिस्क दोनों जगह है, दोनों जगह पैसा आपको जो है नुकसान हो सकता है। तो आप कहाँ पर इन्वेस्ट करना ज़्यादा ये सोचोगे, ठीक है? आपका दिमाग तो लगाना ही पड़ेगा। तो इससे अच्छा है ना कि हम यहाँ पर इन्वेस्ट करें भाई। कितना बड़ा ज़िंदगी है भाई, आप पाँच दस हज़ार साल नहीं जीने वाले हो, समझ रहे हो ना? आजकल के डेट में ज़िंदगी बहुत छोटी हो चुकी है तो रिस्क वहाँ पर ही लेना पड़ेगा। अभी देख लो, ये इतनी बड़ी अच्छी कंपनी होने के बावजूद भी क्वार्टरली रिजल्ट की बात करते हैं, सितंबर सितंबर कंपनी का जो रेवेन्यू था उसमें कुछ ज़्यादा खास मतलब चेंजेस नहीं हुए हैं, लेकिन ठीक ठाक ही है। 2000 करोड़ के बाजू में पहुंचना पहुंचने वाले था और अभी 1800 के बाजू में। अब जब इसका नेट प्रॉफिट वगैरह देखना चाहोगे तो कंपनी 606 करोड़ है और यहाँ पर आया है अभी क्वार्टरली, मैं आपको बता रहा हूँ प्रेजेंट क्वार्टर है, ये पिछले साल का सेम क्वार्टर है, मतलब एक साल का डिफरेंस, ठीक है। तो कंपनी ने अभी जो प्रॉफिट किया है वो केवल 494 करोड़ है, जो कि बहुत कम है। कंपनी को कम से कम तो मैं आपको बता दूं कि 600 से ज़्यादा प्रॉफिट करना चाहिए था। एक साल में इतना इंप्रूवमेंट तो भाई आ, कोई भी सोच सकता है कि इतना इंप्रूवमेंट तो होना ही चाहिए। पिछले बार ही देख लीजिए कंपनी ने 900 करोड़ का प्रॉफिट किया था इसके बाद, और आज के तो मतलब इसको 1000 करोड़ से तो ऊपर जाना चाहिए था, जो कि कंपनी वापस आ चुकी है 500 करोड़। मतलब समझ रहे हो कितना नुकसान हुआ है। दिमाग का ढक्कन खोलो और घुराओ ढक्कन को और देखो तो 50% तक का नुकसान हुआ है कंपनी को। कितना? 50%। जब कंपनी को 50% नुकसान हुआ है तो कंपनी वाली क्या बोलेगी, आओ मैं तुम्हें पैसे दूंगा बैंक से निकाल कर, आपको भी 50% का लॉस बेयर करना पड़ेगा। ध्यान से समझिए, अगर आप ट्रेन से भी जा रहे हो छुक छुक करके और अगर आप एरोप्लेन से भी जा रहे हो, ठीक है, दोनों का अगर प्राइस सेम है, प्राइस सेम है और आपको पहुंचना जल्दी है तो प्लेन से जाओ ना भाई, प्लेन से जाओ ना। बात समझ में आ रही है ना? अगर प्राइस सेम है, कैसे स्टॉक Market में तो दोनों में तो सेम रिस्क है ना, रिस्क तो रिस्क होता है भाई, रिस्क तो रिस्क होता है ना, बस बात खत्म। फार्मास्यूटिकल की अच्छी कंपनी थी। अब लोग बोलेंगे सर आप बोल तो बहुत रहे हो, करके दिखाओ तो ना समझूंगा। देखो इस इंसान का चेहरा तो आप सभी लोगों को पता ही होगा, और चेहरे के साथ जो कंपनी माइंड में आता है, इस कंपनी में इन्वेस्ट करने से कितने लोगों को डर लगता है? किसी को डर नहीं लगता, सबको पता है कि लंबे समय में हमें प्रॉफिट निकलेगा ही निकलेगा, ठीक है। लेकिन ये जो जो कुछ मैंने लिखा हूँ ना, एक बार पढ़ लो, ध्यान से पढ़ लेना, ठीक है। और एक बार पढ़ने के बाद जो नेक्स्ट वीडियो बनाने वाला हूँ ना, जितना इस वीडियो में मैंने बोला है ना, उस वीडियो में हंड्रेड परसेंट मैं प्रूफ करता हुआ नजर आऊँगा चीज़ों के साथ। आपके दिमाग का जो ढक्कन है ना खोल दूंगा वहाँ पर, आपको पता चल जाएगा। खरीदो बजाज खरीदो, एच डी एफ सी खरीदो, रिलायंस खरीदो, और देखो यहाँ पर फ़र्क। आदत है, बचपन से आदत है। लार्ज कैप क्यों खरीदना, सक्सेसफुल कंपनियों को क्यों खरीदना, उससे खरीदने से कोई फ़ायदा नहीं है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको करके भी दिखाने वाला हूँ यहाँ पर। ये आपने जो खरीदा दिविस लैब, वो क्या था, निफ्टी फिफ्टी था ना, हम निफ्टी फिफ्टी खरीदते ही नहीं है, खरीदते ही नहीं। अभी ये जो मैंने आपको इतना बोला किया, अगले वीडियो में प्रूफ भी तो करना पड़ेगा ना मुझे भाई, दिखाना तो पड़ेगा ना कि जितने लोग रिलायंस खरीदते हैं वो कहाँ हैं और हम कहाँ हैं, डिफरेंस कितना है वो भी तो दिखाना पड़ेगा ना आपको। तो अगले वीडियो में दिखा रहा हूँ, आप चैनल पे जाके वीडियोस में जाके देख लीजिएगा, दिख जाएगा आपको, ठीक है। सेम थंबनेल रहेगा। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपने डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में, ठीक है। जो मैंने थंबनेल में लिखा है, निफ्टी फिफ्टी से चार पाँच गुना ज़्यादा रिटर्न निकाल के देगा केवल, मतलब अभी तो प्रूफ ही कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं, अगले वीडियो देख लीजिए बस।